हलो कि मैं आप सब में democrat हाई आज आपके लिए एक को प्रशाद की राय डूती तो ही मुदंटहाट या दो ने जिए कश suggestion को फीर का गाओ अवह दयम्न आपउर्ट है diamonds मोय राख मेंगा अगर आपने मेरी चैनल को पी सब्सक्राइब कर दीजिए गीचन में चलते हैं और बनाते हैं एज़ी आनजीर को आज हम बनाने जा रहे हैं अंजीर मोदक उसके लिए हमें चाहिए अंजीर में लगबग 100-500 ग्राम अंजीर लिया है एक बाउल भर के अंजीर लिया है इसमें 12-13 पीस अंजीर के आ जाते हैं लगबग फिर मैंने mixed dry food लिया है उसे महने crush कर लिया है इस अमेने काजू बदाब और पिस्ता लिया है आप चाहे है तो अपनी पसंति के ओर भी इतना आप एड करेंगे तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है फिर मैंने वन टेबल स्पून गी लिया है इसमें कोई भी शुगर मैं नहीं किये अगर आप चाहे तो बन टेबल स्पून शुगर पाउडर एड कर सकते हैं अंजीर वैसे ही बहुत स्वेट होती है इसलिए मैंने इसमें कोई भी शुकर एड नहीं की है अब सबसे पहले हमें एक निक्सर जान लेना है और उसमें अंजिर को ग्राइंड करना है उसके लेंजिर के में छोटे-छोटे पीस कर लूँगी जिसे यह आसानी से ग्राइंड हो जाएंगे वना फिर इसमें थोड़ा टाइम लग जाएगा इस तरह से आप केची से यह चक्कु से जैसे आप चाहे इसके पीस कर सकते है दिखिए मैंने सारे अंजिर के इस तरह से पीस कर लिए अब मैं इसका इसमूज ब इसलिया है इसलिए बिल्कुल भी स्टिके नहीं हो रहा है नहीं तो फिर थोड़ा स्टिकी हो जाता आप भी इसे वन टेबल स्पून पानी डालके ही पीसीय मिक्सर में अब हम मोदक बना लेते हैं अब मोदक बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पेन लेंगे और उसमें घी इसलिया था हमने वन टेबल स्पूल एड कर देंगे गी के साथ ही साथ इसमें ड्राइफूट एड कर देंगे ड्राइफूट गी में इसे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है महीं कि अच्छी तरह से घी में बून लेंगे हो एक से दो मिनिट तक ड्राय फूट तो कमें रफली चॉप करना है जिस तरह से हंजीर ब션 रफली मिलती है बजार में उस में ड्राय फूट और ता, उसी तरह से में इसमें हमें जो अंजीर का अपने पैस्ट बना के रखा था वो भी एड़ कर देंगे बहुत ही अच्छी खुश्बू आ रही है यह अब मिक्स कर लेंगे मिश्रन को अच्छी से अच्छी से अच्छी को भी हमें ज्यादा नहीं बुनना है एक से दो मिट तक बुनेंगे जब तक इसमें अच्छी खुश्बू आ जाए गी के साथ जब सीख रहा है इसकी खुश्बू बहुत अच्छी आ रही है जैसे जैसे सीकता जाएगा या अपना घीश चोडता जाएगा अब देख रहें जैसे मिष्रन रेडी हो रहा है इस तरह से इक घुक रहा है इस तीक होता जा रहा है नों इसमे एक मिट तक और पकालोंगे अब देख सकते हैं मैंने मोदग के मिश्रण को एक बाउल में लेकि हलका घुनगुना कर लिया है इससे थोड़ा घुनगुना कर लिजिएगा तो फिर मोदग अच्छे बनेगे अब हमें मोदग बनाना है उसके लिए हम इस तरका एक साचा लेंगे है और उसमें गी लगा लेंगे थोड़ा सा मिशरण को अलब बनालेंगे गर भ देंगे इसवे थोड़ा इंट रखना कर दोंगा ने बहना है कि युग दोनों तरप से इसमें करेंगे इस मोंदग में स्टॉफिंग भरने की कोई ज़रोत नहीं क्योंकि हमने इसमें ड्राइफुट अल्रेडी डाल चुके कि अच्छे से फिल कर देना है इसे नीचे से भी से प्रेस कर देना है कि साचे को इस तरह से बन कर देना है आपको अगर लगता है कि इसमें से एक्स्ट्रा हो तो निकाल देना है मिश्रण को नीचे से भी हमें से अच्छे से दबा के और फिल कर देना है अगर ज्यादा लगे तो थोड़ा सा इस तरह से आप निकाल दीजिए की फिल करला निदिए अर्ツ ना सम्मैंगे लेफा जब चाल रहया हुआ हो जब आंप अश्थ नकर लीड़ाdf कि थिए हैं थिस नंदर ळग रहा है ईमारा मूदक अब यिदे करले Watson आप देख सकते कि इतना अच्छा लग रहा है सारे मत अब बार बार हमें इसमें गी लगाने की ज़रूत नहीं है सारे मोदक हम इसी तरह से रेडी कर लेंगे अब इसे भी खोल लिया है मैंने देखिए हमारे मोदक रेडी है अब मैं इसे सर्व कर लेती हूँ अब इसे रेडी हमारे अगनपती पापा को दर आए जाने वाला प्रशाद ये खाने में बहुत ही टेस्टी है और हेल्दी भी होते हैं अगर आपको अंजीर मोदक की रेसेपी पसंद आती है तो प्लीज लाइक कीजिए शेयर कीजिए अगर अपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब कर देजिए थैंक यू